कि सजब्स रूल के बारे में हम लोग पढ़ेंगे सजब्स रूल किस कमपॉण्ड होता है और इसका क्या मेकानिजम है सजब्स रूल अलकोहलिक कमपॉण्ड में किसमें अलकोहलिक कमपॉण्ड में और इसमें इवन मेकानिजम होता है यानिकि Elimination 1 होता है और यह Acidic Dehydration Acidic Dehydration यानि कि Acid के Presence में Alcohol का Dehydration होता है और Alcohol का Dehydration in Presence of Acid यान इसको क्या करते हैं Heat करते हैं तो प्रोडक्ट जो बनता है वह प्रोडक्ट हमारा Alken बनता है और वो दो अलग टैप का Alken बनता है हमने एक का नाम दिया Alken 1 और दूसरा Alken 2 Alken 1 जिसमें की Alkyl की संख्या अधिक होती है More Alkyl और Alken 2 जिसमें की Alkyl ग्रूप की संख्या कम होती है इसे हम लोग Less Alkyl कहते हैं और जिसमें Alkyl में Alkyl group की संख्या कम होगी उसे हम लोग कहेंगे हो फान प्रोडक्ट यान कि यह हम लोग का मैजर प्रोड़क्त होगा और यह हम लोग का माइनर प्रोड़क्ट होगा इसे हम लोग एक एक्जामपल में देखेंगे अलकोहल का कंपाउंड यहां पर लिया गया है 1-butanol यह हम लोग ले सकते हैं 2-butanol क्योंकि दोनों में same reaction हो रहा है यहनकि 1-butanol ले यह हम लोग 2-butanol ले हैं S2SO4 के presence में जब heat करेंगे तो यह दो टैप्स का अलकीन दे रहा है एक दे रहा है 2-butanol और दूसरा दे रहा है 1-butanol अब 2-butanol में हम लोग देखेंगे कि अलकाईल गुरूप के संख्या कितनी है तो यहां के अलावा हम लोग देखेंगे यह double bond कार्म जुराहवा है और इसके बगल में यह अलकाईल एक R और इसके बगल में यह दोनों गुरूप में तो 2-butanol ब्यूटीन में अलकाईल गुरूप के संख्या कितनी है 2 है हम लोग का सकते हैं 2R और यहां पर one butine में अलकाईल गुरूप के संख्या तो इसके बगल में कोई अलकाईल गुरूप नहीं है और left side में यह इथाइल जो कि एक ही alkyl group है तो one butine में alkyl group के संख्या कितनी है एक है तो उपर में rules में लिखा गया है कि more alkyl group हम लोग क्या कहेंगे suggest product तो यहां पर दो alkyl group है हम लोग कहेंगे suggest product जो की measure form होगा और यह जो two butine का percentage होता है वो होता है 80% one butine जो कि less alkyl group है इसको हमने कहा यहां पर hoffman product जो की minor product होता है और इसका percentage होता है वो है यहां पर 20%